Hi everyone, welcome to my channel. This is Sheenam Kataria. Mostly students के दिमाग में एक डाउट रहता है कि EPFO EO AO exam के लिए current affairs के लिए क्या हमें आईएएस से रिलेटेड जो मंथली मैगजीन आती है वो रीड करनी चाहिए या नहीं करनी चाहिए, चाहे विजन आईएएस की हो, पीटी 365 हो विजन आईएएस की, चाहे कोई और इंस्टीट्यूट की हो, इनसाइट की हो। तो आपको इस डाउट का आंसर इस वीडियो में मिलने वाला है। इस वीडियो को बनाने का पर्पस सिर्फ इतना ही है कि मैं आप सबकी हेल्प कर सकूं, और इस वीडियो में मैं जो बताने वाली हूँ ना वो आप खुद भी कर सकते थे, कोई भी कर सकता है जो बंदा इस एग्जाम की तैयारी कर रहा है। अगर आप प्रीवियस ईयर क्वेश्चन एनालिसिस करोगे ना तो आपको खुद पता चल जाएगा कि आपको current affairs इस एग्जाम के लिए कैसे प्रिपेयर करने हैं। बट मैंने ये वीडियो बना के आपका काम आसान कर दिया। देखिए, फिफ्थ ऑफ सितंबर 2021 को EO AO का एग्जाम हुआ था। उसमें जो current affairs के एमसीक्यू आए थे ना, उन एमसीक्यू का आप एनालिसिस करते हैं तो आपको खुद पता चल जाएगा। मैं भी बताऊंगी कि आपको ये आईएएस से रिलेटेड मटेरियल करना चाहिए या नहीं करना चाहिए और आपको current affairs कैसे तैयार करने चाहिए। ये देखिए, ये क्वेश्चन आया था फिफ्थ ऑफ सितंबर 2021 को कि यूनेस्को, अब देखिए ये फिफ्थ ऑफ सितंबर 2021 को एग्जाम हुआ था, ठीक है। अब फेब 21 में ना इंटरनेशनल मदर लैंग्वेज डे था फेब 21 को, उन्होंने उससे रिलेटेड ये क्वेश्चन पूछ लिया। तो ये क्वेश्चन क्या है, वन लाइनर क्वेश्चन है। ओके, अब आप आगे चलिए, नेक्स्ट क्वेश्चन आप देखिए, जो ये अकोंजो थी ये फर्स्ट वुमेन डायरेक्टर जनरल बनी थी डब्ल्यूटीओ की, वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन की। अब फिफ्थ ऑफ सितंबर 2021 को एग्जाम हुआ और ये जो करंट था ना फेब 2021 का था। अगर आप आईएएस की मंथली मैगजीन पढ़ते हो तो इसमें ऐसे क्वेश्चंस नहीं होते हैं। उन्होंने पूछा she hails from which one of the following countries, कि वो इनमें से कौन सी कंट्री से वो बिलोंग करती थी। तो ये क्या है, करंट अफेयर का वन लाइनर क्वेश्चन। तो इससे आपको ये पता चलता है कि आपको जो आईएएस की मंथली मैगजीन है वो आपको रीड नहीं करनी चाहिए, चाहे वो विजन आईएएस की पीटी 365 है, वो बहुत डीपली है, वो उन्होंने आईएएस के रिलेटेड बनाई है, यूपीएससी सीएससी के रिलेटेड। आपको इस एग्जाम के लिए EO AO के लिए वन लाइनर current affairs तैयार करने हैं। मैं आपको सोर्स भी बताऊंगी। आगे चलिए आप नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। अब ये जो क्वेश्चन था ना, ये उन्होंने डाला who among the following is the first player in the history of test cricket to take 200 wickets against left handed batsman. अब ये भी वन लाइनर था स्पोर्ट्स। अब ये जो क्वेश्चन था वो अपॉइंटमेंट से रिलेटेड था, ये वाला क्वेश्चन स्पोर्ट्स से। अब ऐसे क्वेश्चन आपको मंथली मैगजीन में देखने को मिलते हैं आईएएस की, विजन आईएएस पीटी 365। अब ये फेब 2021 का करंट था, ये मैंने खुद सर्च किया है आप सभी के लिए कि ये कौन से मंथ के current affairs थे।
आगे आप चलिए, ये देखिए आप question, which day has been declared by the government of India to be celebrated every year as Parakram Diwas. अब पराक्रम, सॉरी, पराक्रम दिवस मनाना शुरू किया गया था सुभाष चंद्र बोस जी के बर्थडे पर ट्वेंटी थर्ड ऑफ जनवरी को, ठीक है। तो ये current affairs आ गया वन लाइनर। आगे देखिए, ये बुक थी, ये जो बुक थी ना वो फेब 2021 ये न्यूज में थी ये book, the little book of encouragement किसके द्वारा, इसका ऑथर कौन थे इसके, तो कौन थे इसके ऑथर, दलाई लामा। ये जो बुक थी वो वन लाइनर, सॉरी, यहाँ पे सॉरी फेब 2021 में ये न्यूज में थी। तो आप मान के चल सकते हो कोई डे है किसी महान पर्सनैलिटी वाले, महान पर्सनैलिटी का जिस दिन जन्म हुआ उस दिन मनाया जा रहा है, वो पूछा जा सकता है। जैसे आप एक बात करें एग्जाम्पल के लिए, जनजातीय दिवस है, वो फिफ्टीन्थ ऑफ नवंबर को बनाना शुरू किया गया था बिरसा मुंडा जी के जन्मदिन, ठीक है। तो आप मान के चलिए यहाँ पे अगर कोई बुक अगर न्यूज़ में है तो उसका ऑथर आपसे पूछा जा सकता है। तो ऐसे क्वेश्चन आते हैं EPFO EOAO में। यहाँ पे देखिए, अब ऑस्ट्रेलियन ओपन टेनिस टूर्नामेंट हुआ था, उसमें वुमेन सिंगल टाइटल इन्होंने जीता था नोआमी ओसाका ने। यहाँ पे क्वेश्चन उन्होंने ये पूछा कि उन्होंने किसको हराया था। अब ये क्या स्पोर्ट्स से रिलेटेड क्वेश्चन है, तो दो क्वेश्चन आपा ने देख लिए, स्पोर्ट्स से पहले भी आपा ने देखा, अभी भी देखा, और ये फेब 2021 करंट में था। नेक्स्ट क्वेश्चन आप देखिए, यहाँ पे देखिए आप नेक्स्ट क्वेश्चन, ये क्या है, ग्लोबल फायर पावर इंडेक्स। अब इंडेक्स, ये इंडेक्स जो था ना वो जनवरी 2021 न्यूज में था। इंडेक्स में उन्होंने क्या पूछा, सिंपल इंडिया की रैंक क्या आई। नेक्स्ट आप चलिए, ये वाला जो क्वेश्चन था ये भी न्यूज में था जनवरी 2021 में। मतलब आप यहाँ पे एनालिसिस करेंगे तो जनवरी 2021 और फरवरी 2021 के करंट अफेयर बहुत ज़्यादा पूछे गए हैं, स्पोर्ट्स से रिलेटेड, कोई अपॉइंटमेंट से रिलेटेड, अगर कोई इंडेक्स आया तो उसमें इंडिया की रैंक कितनी आई। ओके, तो ये क्वेश्चन जो था कि ये copy of the famous sixteen century art work Salvator Mundi which was reportedly stolen has been has recently been recovered by the police in Italy. The painting is attributed to whom among the following. तो ये क्वेश्चन था। आगे देखिए आप, which one of the following states will be directly connected with Assam by the proposed bridge. ये जो ब्रिज था ना बिटवीन धुबरी एंड फूलबरी, ये न्यूज में था फेब 2021 में, उन्होंने इसका दे दिया वन लाइनर। आगे चलिए, ये जो as a routine exercise operation Garam Hawa and Sard Hawa are conducted by, इसमें जो ये सर्द हवा थी ये जनवरी 2021 न्यूज में थी, जो कि राजस्थान में हुई थी, बीएसएफ के द्वारा करवाई गई थी। ओके, नेक्स्ट आप देखिए, tri service contingent of which one of the following countries participated in India's Republic Day parade in 2021। अब रिपब्लिक डे होता है ट्वेंटी सिक्स्थ ऑफ जनवरी को, ठीक है, उससे रिलेटेड उन्होंने वन लाइनर पूछ लिया। अब आपको करना क्या है, आपको कोई आईएएस, आईएएस से रिलेटेड जो मंथली मैगजीन है वो आपको नहीं करनी। यहाँ पे क्लियर हो गया। यहाँ पे ये मैं नहीं कह रही, ये प्रीवियस ईयर क्वेश्चन बोल रहा है। ये काम आप खुद भी कर सकते थे, ये कोई बड़ी बात नहीं है, मैंने वीडियो बना दी, मैं तो सिर्फ हेल्प के लिए बना रही हूँ, ठीक है। आप यहाँ पे देखिए, आपको क्या करना ना, द हिंदू पढ़ना है न्यूज़पेपर।
अब द हिंदू न्यूज़पेपर आप पढ़ रहे हो, मान लो आप APFC की भी तैयारी कर रहे हो, ठीक है, आप द हिंदू पढ़ रहे हो, आपको अगर द हिंदू पढ़ रहा है ना, पढ़ना है ना, तो आपको यूपीएससी सीएससी के अकॉर्डिंग नहीं पढ़ना, क्योंकि यूपीएससी सीएससी में हम स्पोर्ट्स इस चीज़ों की तरफ ध्यान नहीं देते हैं ना, ये तो आपको पता होगा। अब अगर आप द हिंदू पढ़ रहे हो EO AO के लिए, है ना, या आप द हिंदू डेली पढ़ने के साथ साथ जो वन लाइनर current affairs की कोई मंथली मैगजीन आती है ना, आप वो भी पढ़ सकते हैं, ठीक है। अब अगर आप द हिंदू पढ़ रहे हैं, मान के चलना, मेरी एक बात को ध्यान से सुनना, आप EO AO के लिए द हिंदू पढ़ रहे हैं, ठीक है, आप APFC भी, भी आपको देना है ना। अब आपको इसमें सारी तरह की करंट पढ़ने हैं। अगर आपको कोई स्पोर्ट्स से रिलेटेड करंट मिल रहा है तो आपको वो भी पढ़ना है, कोई अपॉइंटमेंट दिख, दिख रही है वो भी आपको देखनी है, अगर आपको लग रहा है कोई बुक है उसका ऑथर भी आपको देखना है। अच्छा, मान लो आपको इसमें प्रिपेयर कैसे करना, अब देखो यूपीएससी को आप प्रिडिक्ट नहीं कर सकते, अब क्या पता वो आगे जाके सारे क्वेश्चन स्टेटमेंट वाले डाल दे current affairs के, है ना, बट आप यूपीएससी को प्रिडिक्ट नहीं कर सकते क्योंकि यूपीएससी है ही अनप्रिडिक्टेड। अपने को करना क्या है, अपने को पता लग गया कि वन लाइनर पूछता है भाई, स्पोर्ट्स, अवार्ड्स, ये बुक, ऑथर, ये सब चीज़ें पूछी जाती हैं। अगर मान लो आप एक इंडेक्स पढ़ रहे हो, जैसे आप पढ़ रहे हो ग्लोबल हंगर इंडेक्स, तो आपको क्या करना है, आपने ये ध्यान में रखना है कि इंडिया की रैंक कितनी आई ग्लोबल हंगर, साथ के साथ इसमें कौन-कौन से चीज़ों को काउंट किया जाता है वो भी पढ़ लो कि अगर आपको EO AO में ये पूछा जाए कि इंडिया की रैंक कितनी आई, सिंपल क्वेश्चन पूछा जाए, आपको इसका आंसर भी आना चाहिए। अगर आपको उसने डिमांड कर ली, उसने डीपली जाके भी पूछ लिया तो भी आपको आना चाहिए। तो आपको यहाँ से दोनों लेवल प्रिपेयर करने हैं क्योंकि यूपीएससी को आप प्रिडिक्ट नहीं कर सकते। तो ये वीडियो बनाने का सिर्फ पर्पस ये था कि मैं आपकी मदद कर पाऊं, इसलिए आपको कोई मंथली मैगजीन पढ़ के अपना टाइम वेस्ट नहीं करना है। मंथली मैगजीन जो होती हैं आईएएस की विजन, आईएएस पीटी 365, वो डीपली होती हैं। आप सिंपल द हिंदू न्यूज़पेपर पढ़ो, उसमें आप सारी तरह की करंट पढ़ो, चाहे कोई साइंस एंड टेक से आ रहा है वो भी पढ़ो। अगर एक, एक और एग्जांपल देती हूँ, जैसे मान लो इसरो ने कोई मिशन को लॉन्च किया, ठीक है, आपको नाम भी पता लग गया, वन लाइनर आई EO AO में, आपको वन लाइनर भी सोल्व कराना, उस मिशन के बारे में डिटेल भी पढ़ लो, क्योंकि दोनों लेवल तैयार करके जाओ। Okay, thank you for watching this. बाकी और जितने भी सब्जेक्ट्स हैं, जैसे मॉडर्न हिस्ट्री है, आपको EO AO के लिए मॉडर्न हिस्ट्री कैसे पढ़नी है, मॉडर्न, सॉरी, मॉडर्न हिस्ट्री के लिए मैं मानती हूँ स्पेक्ट्रम पढ़नी चाहिए, बट आपको उसमें भी किस तरीके से पढ़ना है। तो ये जो वीडियो मैंने बनाई है ना, ये मैं सच्ची बोलती हूँ, कोई बड़ी बात नहीं थी, आप भी खुद एनालिसिस करके इन चीज़ों को कर सकते थे, बट मैंने बस आपका टाइम सेव किया और आपके लिए स्पेशल यहाँ पे क्वेश्चन मैंने लगाए ढूंढ के, और कौन से मंथ में ये है वो भी मैंने बताया। Thank you for watching this.